कोई मुकाम यूं ही नहीं मिलता, कोई मुकाम उन्हें चल पाने के लिए चलना पड़ता है। यूं ही नहीं मिलता कोई मुकाम, उन्हें पाने के लिए चलना पड़ता है। इतना आसान नहीं होता रे पढ़ने वालों, इतना आसान नहीं होता रे पढ़ने वालों कामयाबी का मिलना, उसके लिए किस्मत से भी लड़ना पड़ता है। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका फिजिक्स एजुकेटर Anurag Tyagi और आज हम पढ़ेंगे ray optics का नेक्स्ट लेक्चर, पांचवा लेक्चर, जिसमें मैं आपको telescope के बारे में सब कुछ बताने वाला हूं। तो I hope आपको काफ़ी ज़्यादा मजा आने वाला है आज, क्योंकि आज जो है telescope के बारे में आपको ऐसी बातें बताऊंगा जो आपने ना तो कभी सुनी होंगी और ना ही आपको इन बारे में शायद पता होगा। और इसके, अ, जो टर्म टू का सैंपल पेपर है इसमें से काफ़ी ज़्यादा वेटेज भी दे रखा है। तो मैंने इस चैप्टर को थोड़ा मतलब, अ, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि इस चैप्टर को आप थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा, क्योंकि चैप्टर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खासकर telescope और माइक्रोस्कोप। तो सैंपल पेपर को देखने से पता चलता है कि telescope और माइक्रोस्कोप का वेटेज कुछ ज़्यादा ही दे रखा है cbse ने। और जल्दी ही आपकी डेट शीट लॉन्च हो जाएगी, फरवरी में डेट शीट आ सकती है, मार्च में भी आ सकती है। डेट शीट का तो इतना बड़ा टेंशन नहीं है, पढ़ाई करनी मेन बात है आपके लिए। तो सारे बच्चे पढ़ाई करते रहिए और मैं सबसे कहूँगा कि इसको शेयर कर दो ताकि सारे बच्चे आ जाएँ। शेयर कर दोगे तो सबको पता चल जाएगा कि क्लास चल रही है। Gulam Shubani good morning, good afternoon. Tejasvi, Shruti, Riya Badiwal, hello Riya, Vijay Meena, Roni, Gulam Shubani, मैंने कोड देखने के लिए क्वालिटी बढ़ाया एंड रिड्यूस करना भूल गया। Okay, Vijay Meena, Tejasvi, hello Tejasvi, congratulation sir, six month completed, thank you Tejasvi. Karan Onkar कहाँ है? आज आप सबके प्यार और आशीर्वाद से और दुआओं से आज मेरे छः महीने पूरे हो गए और मैं इस अवसर पर ये प्रॉमिस करता हूँ आप लोगों से कि अब और ज़्यादा मेहनत करूँगा मैं आपके लिए। Unacademy को, अ, नंबर वन प्लेटफॉर्म तो है ही है, पर और अच्छा बनाना है हमें ताकि बच्चों को बेनिफिट मिले। तो अब मैं शुरू करूंगा इस को। गुड आफ्टरनून अदिति, सारे बच्चे आ जाइए। मेरा पहला सवाल ये है कि किसने इन्वेंट किया था telescope को? मैं यहां पर हाथ रख लेता हूं एक मिनट। Who invented telescope? और मुझे पता है आप लोगों का ज्यादातर का आंसर होगा गैलीलियो। गुलाम शुबानी कह रहा है कांग्रेट्स सर, Unacademy पर आपकी आधी सालगिरह हो गई है। <laughs> थैंक यू भाई। नसीम मोहम्मद, हेलो भाईजान, कैसे हो? अस्सलाम वालेकुम। सभी बच्चे आ जाइए फटाफट, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। Who discovered telescope? तो ज्यादातर बच्चे जब मैं पूछता हूँ ये सवाल, प्रैक्टिकल लेने जाता हूँ मैं बोर्ड के, तो मैं पूछता हूँ बच्चों से कि telescope की डिस्कवरी किसने करी, तो बच्चे कहते हैं गैलीलियो ने करी। लेकिन ग्रीक के एक साइंटिस्ट थे जियोवानी डेसी डेमिसियानी, जियोवानी डेमिसियानी इनका नाम था। इन्होंने ही डिस्कवरी करी थी telescope की, ना कि गैलीलियो ने, जैसे कि हम सोचते हैं गैलीलियो ने करी थी, है ना। तो ATC Mohit Verma, hello, Riya Badiwal, ग्लोवन, पूरा नाम यही है बेटा, ग्लोवन भी कह सकते हो आप, पूरा नाम यही है जो मैंने बताया। तो सभी बच्चों का स्वागत है यहाँ पर। और इन्होंने telescope का जो मतलब है, telescope दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। Telescope दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। पहला शब्द है टेली, टेली का मतलब होता है फार, स्कोप्स का मतलब होता है सीइंग, स्कोप्स का मतलब क्या होता है? सीइंग। तो हाँ, गोविवानी डेसीमानी, एक बार सारे बच्चे इसका नाम पढ़ लो अच्छी तरह से। जियो, इसको पढ़ेंगे जियोवन्नी डेस डेमिसियानी, जियोवन्नी डेमिसियानी, जियोवन्नी डेमिसियानी, ये नाम पढ़ेंगे। ग्रीक के हैं, ग्रीक के, ग्रीक की हिस्ट्री अगर आप पढ़ोगे तो they are the, they were the most strongest army of their time. लेकिन अब तो उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है ग्रीक देश पर। सारे जो वर्ड हैं physics के, केमिस्ट्री के, वो सब हमने वहीं से, आ, लिए हैं ग्रीक से ही। तो मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया। टेली का मतलब दूर, टेली वर्ड से बनने वाले और शब्द बता सकते हो आप मुझे? टेली से बनने वाले शब्द कौन-कौन से हैं? एक तो मैं बता सकता हूँ टेलीविजन, जिसको हम टीवी कहते हैं, टेलीविजन। एक टाइम पर पूरे गांव में किसी एक घर में टीवी होता था, इसको हम टीवी बोलते हैं, टीवी, टेलीविजन। टेलीविजन का मतलब दूर की चीज दिखाने वाला, टेलीविजन दूर की चीज दिखाने वाला। सोचिए, कभी आपने, अ, इमेजिन नहीं किया होगा हमारे पूर्वजों ने कि ऑस्ट्रेलिया में मैच हो रहा है, ऑस्ट्रेलिया का, ऑस्ट्रेलिया के ग्राउंड में खिलाड़ी बैट्स घुमाता है, बॉल आती है, बॉल पे मारता है, टक की आवाज आती है, वो टक की आवाज कुछ सेकंड के बाद आपके घर पर आती है, आपके टीवी सेट टक, तो आपको लगता है यहाँ पर हो रहा है। सोचिए कितना कमाल की बात है। टेलीविजन। एक होता है टेलीपैथी, कौन बताएगा? टेलीपैथी, टेलीपैथी, टेलीपैथी एक ब्रांच है जिसमें हम दूर के लोगों से ही दूर बैठकर इलाज कर सकते हैं, संवाद कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, टेलीपैथी। तो आपको मुझे बताने हैं ऐसे पांच शब्द जिनमें टेली लगा हो, जिनमें क्या लगा हो? टेली लगा हो। ऐसे शब्द आप मुझे बताएंगे, मैं देख रहा हूं कितने बच्चे ऐसे शब्दों का बता सकते हैं टेली के बारे में। तो ग्रीक रूट्स हैं telescope के पीछे की। हालांकि ऐसे प्रूफ हैं कि जो आर्यभट्ट थे उन्होंने भी प्लेनेटरी मोशन के बारे में काफ़ी डिस्कवरी की थी, और मैंने सुना है कि आर्यभट्ट बांस से देखते थे तारों को, बांस से देखते थे, तो हो सकता है उस टाइम भी telescope बन चुका हो, लेकिन वो इतनी पुरानी हिस्ट्री है कि उसके प्रमाण नहीं है हमारे पास। तो फिलहाल तो हमें ये मानना पड़ेगा कि ग्रीक जो हमारे साइंटिस्ट थे उन्होंने ही इसका आविष्कार किया। Hello Riya, telegraph very good, telephone, telekinesis, telescope, television, क्या बात है बच्चे तो होशियार हो गए सारे, क्या बात है बच्चों, very good very good very good, बहुत सुंदर बहुत सुंदर।
बहुत अच्छी बात है बेटा, आप लोगों ने इतनी जल्दी आंसर। टेली कम्युनिकेशन कुशांग पटेल, विजय मीणा, अदिति त्रिपाठी, सारे बच्चे आंसर करने की कोशिश करो। सो, मैं हूं आपका Physics एजुकेटर Anurag Tyagi. आज मेरे हो गए छः महीने पूरे unacademy पर और आप लोगों के प्यार से। तो आपने क्या मुझे फॉलो कर लिया है या नहीं? अभी तक हमारे फॉलोअर हैं फोर थाउजेंड। तो आप unacademy ऐप पर जाकर, अगर आपने डाउनलोड नहीं करी तो डाउनलोड कर लेना, मुझे फॉलो कर लेना और हेड डेडिकेट कर देना। और भाई मैं M S C, B Ed, P G D C A हूँ, गोल्ड मेडलिस्ट हूँ। कई साल से दिल्ली एन सी आर के टॉप स्कूलों में फिजिक्स पढ़ा रहा हूँ और मैं Anurag Tyagi क्लासेस का सी ई ओ हूँ, मैंने उसको फाउंड किया है। वहाँ पर हम आई I T medical coaching करवाते हैं। इसके अलावा आपको मैं बताऊं कि मैं फिजिक्स, गूगल ने फर्स्ट रैंक दी है मुझे फिजिक्स पढ़ाने के लिए। तो आप लोग प्लीज़ सपोर्ट करें और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो हैं फॉलो कर लें। कहाँ पर फॉलो करोगे? Unacademy लर्निंग ऐप पर। ओके, लैग आ रहा है। हमारा टेलीग्राम चैनल भी है बच्चों, टेलीग्राम चैनल पर आप सब ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल जो है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और डिस okay, Roshni batch is for, Roshni batch किस लिए है बच्चों? रोशनी बैच है हमारे ऑप्टिक्स के लिए। इसमें ray optics, वे ऑप्टिक्स दोनों पढ़ाऊंगा मैं। चौदह जनवरी को ray optics का पहला lecture हुआ था और सत्रह जनवरी को दूसरा, तीन ज-, उन्नीस जनवरी को तीसरा और आज इक्कीस जनवरी को मेरा फोर्थ lecture है। आज डाउट क्लास और पोल वॉर होगा, doubt class plus poll war. तो जो बच्चे आ जाएंगे उनको मिलेगा doubt class plus poll war. Clear? Doubt class plus poll war. Is it clear to everybody? अब कोई लैग नहीं है मेरे ख्याल से, अब ठीक हो गया सब कुछ। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट। बग्स बाउंड्री प्रोग्राम तो आपको पता होगा। बग्स बाउंड्री प्रोग्राम क्या होता है? बग्स बाउंड्री प्रोग्राम में आप कोई भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट रिपोर्ट कर सकते हो unacademy को। अगर आपको लगता है कुछ गलत हो कंटेंट तो आप उसको रिपोर्ट कर सकते हो, प्राइज भी जीत सकते हो। Unacademy Prodigy प्रोग्राम, इसमें आप बीस लाख रुपए तक की कॉलेज ग्रांट जीत सकते हो। Math, physics, chemistry, thermal properties कहाँ गया? थर्मल प्रॉपर्टीज तो पढ़ा रहे हैं हम। कौन से आप यूट्यूब की बात कर रहे हो या प्लस की या स्पेशल की? हर जगह चल रहा है। तेईस जनवरी को ये होगा, आप इसको सब बच्चे कर लो संडे को दस बजे सुबह। और seventh, eight, nine, tenth, eleventh college के बच्चे A T C ten code के साथ Prodigy आप जरूर दें। ये रिक्वेस्ट है मेरी आपसे, सजेशन भी है, Prodigy टेस्ट जरूर दें आप लोग, ये आपके लिए बहुत बड़ी चीज़ है बच्चों, इसका आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा।
मेरा कोड यूज करते हुए आप unacademy के शानदार प्रोग्राम प्लस और आइकनिक ज्वाइन कर सकते हो। प्लस प्रोग्राम में आपको लाइव क्लास मिलती है और एक कोड लेने के, एक सब्सक्रिप्शन लेने के बाद आप किसी भी क्लास को जाकर ज्वाइन कर सकते हो प्लस की किसी भी एजुकेटर की। यहाँ पर ये बहुत बड़ी बात है। और आइकनिक में आपको personal guidance, study planner, study material, expert guidelines, test analysis आपको यहाँ पर मिल जाता है। Unacademy कॉम्बैट स्कॉलरशिप टेस्ट ग्यारहवीं और बारहवीं बच्चों के लिए फ्री रजिस्ट्रेशन हो रहा है और इसको आप प्लीज रिक्वेस्ट है आपसे ATC10 कोड लगाकर आप Unacademy कॉम्बैट टेस्ट जरूर दिया करो। हर संडे होता है और एक बजे होता है दोपहर में। तो ये एक वो चीज़ है कि आम के आम गुठलियों के दाम, मतलब आपको पढ़ाई भी मिल रही है, प्राइज भी मिल रहे हैं, सब कुछ आपको मिल रहा है आप, तो लोट ऑफ फायदा है। डिवाइस वगैरह बंद करवा दो सर। विजय मीणा, हेलो बबलू बदमाश। रिवार्ड वर्थ रुपीज वन करोड़, सौ परसेंट तक की स्कॉलरशिप आपको मिल जाती है। टॉप थ्री बच्चों को मेडल मिलते हैं अगर आप ATC10 कोड यूज करते हैं तो। सबसे पहला सवाल, what is a telescope? Hello doctor Sahil, आजकल बहुत कमाते हो मेरी क्लास में बेटा। बताओ भाई, what is a telescope? A telescope is an optical instrument using lenses, curved mirrors और combination of both to observe distance objects और variation devices used to observe distance objects by their emission, absorption और रिफ्लेक्शन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। अगर कोई आपसे पूछता है what is an optical instrument या व्हाट इज telescope, तो Optical Instrument तो वो होता है जो मिरर को या लेंस को यूज करता है, उसको Optical Instrument कहते हैं। और telescope की जो बेहतरीन डेफिनेशन है वो ये है, a telescope is an optical instrument using lenses, curved mirrors और combination of both to observe distance object or various devices used to observe distance object by their emission, absorption or reflection. अगर आपके दिमाग में ये बात है कि telescope केवल लाइट से ही चलती हैं तो आप गलत हो, रेडियो telescope भी होती हैं। कितने बच्चों ने रेडियो telescope का नाम सुना है? क्या आपने रेडियो telescope का नाम सुना है? क्या आपने रेडियो telescope का नाम सुना है बच्चों? यस और no? Radio telescope, radio telescope में लाइट वेव्स की जगह रेडियो वेव्स यूज करी जाती हैं। कितने बच्चों ने सुना है? कोपल शर्मा ने सुना है, डॉक्टर साहिल आपने भी सुना है। क्या आप मुझे कोई एक रेडियो telescope का नाम बता सकते हो किसी भी देश की? इंडिया की कोई भी रेडियो telescope नहीं है अभी तक। रेडियो telescope में लाइट वेव्स की जगह रेडियो वेव्स का यूज होता है। ऐसी वेव्स या ऐसी telescope जिनमें लाइट की जगह रेडियो वेव्स का यूज होता है उनको हम रेडियो telescope कहते हैं, क्योंकि उससे क्या फायदा होता है, उससे उनकी रिजोल्यूशन ज़्यादा हो जाता है, उससे इमेज साफ बनती है, बहुत सारे फायदे हो जाते हैं। आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा सब कुछ।
ये है गैलीलियो गैलीली। काफी बच्चे सोचते हैं कि गैलीलियो गैलीली ने ही telescope का आविष्कार किया था, लेकिन ऐसा नहीं था। इन्होंने पहली बार, पहली बार telescope का यूज आसमान की तरफ किया। सच बात यह है कि ये पहले साइंटिस्ट थे या फिलोसफर कहूँगा इनको मैं, और इनको, इनके साथ काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम भी हुई थी और इनके पर आरोप लगाए गए थे कि यूथ्स को बिगाड़ रहे हैं। तो इन नाइन, सिक्सटीन नाइन, देखिए कितना पुरानी बात है, जब मुगल इरा था हमारे देश में शायद। In 1609 an Italian physicist and astronomer named Galileo became the first person to point a telescope skyward. अब ये बातें कितनी अजीब सी हैं देखो कि इन्होंने पहली बार किया होगा, लेकिन इससे बहुत पहले हमारे देश में भास्कराचार्य, आर्यभट्ट थे, हालांकि उसके बारे में स्टडी करने की जरूरत है। बट 1609 में हमारा देश की स्थिति क्या थी वो बहुत अलग बात है। और यहाँ पर 1609 में गैलीलियो ने पहली बार telescope को आसमान की तरफ मोड़ा और इसलिए ही बिकम फेमस कि उन्होंने telescope का यूज पहली बार आसमान की तरफ मोड़कर किया। ओके, हेलो स्टाइलिश राजपूत, कैसे हो बेटा स्टाइलिश राजपूत, कैसन हो बच्चे, कैसन हो मेरे प्यारे बच्चे? सौरभ पांडे भाई, बच्चों को क्यों परेशान कर रहे हो झूठ बोलकर? एक बच्चे को झूठ कभी नहीं बोलना चाहिए। कोई रिजल्ट विजल्ट नहीं आया अब तक। अगर कोई रिजल्ट सबसे पहले बताएगा तो वो अनुराग सर बताएंगे तुम्हारे, हमसे पहले कोई रिजल्ट नहीं बता सकता कि रिजल्ट आ गया, इस बात का ध्यान रखना। सो प्लीज अफवाहें मत फैलाइए कि रिजल्ट आ गया, ठीक है, कोई रिजल्ट नहीं आया। तो चलिए ये देखिए, his telescope was small and the image is fuzzy. उनकी telescope छोटी थी, इमेज साफ नहीं थी। ये वो फोटो हैं जो गैलीलियो ने अपनी telescope से खींचे थे। गैलीलियो ने अपनी telescope से ये फोटो खींचे थे। Galileo was able to make out mountains and craters on the moon. सोचिए उस टाइम 1609 में गैलीलियो ने अपनी telescope से ये तो पता लगा लिया था कि मून के ऊपर क्या-क्या है, मून के ऊपर क्रेटर्स हैं और माउंटेन्स हैं, as well as a ribbon of diffuse light arching across the sky which would later be identified as our Milky Way galaxy. मतलब उन्होंने ये तो देख लिया कि कुछ डिफ्यूजन सा दिख रहा है, पर उस टाइम गैलेक्सी के बारे में नॉलेज नहीं थी। बाद में पता चला कि जो रिबन था डिफ्यूज लाइट का वो एक्चुअल में मिल्की वे गैलेक्सी थी, आकाश गंगा। मिल्की वे को हम कहते हैं हिंदी में आकाश गंगा।
आकाश गंगा गैलेक्सी। तो गैलीलियो का अगर हम कहें तो उस टाइम 1609 में, इतने कई सौ साल पहले बहुत बड़ी बात थी बच्चों। Good afternoon Ekta Randhawa explorer, Nagendra Nath Dikshita, hello sir, आप क्लास इलेवेंथ का थर्मोडायनेमिक्स कब स्टार्ट करोगे? आज से। हाँ, ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर है क्योंकि उस टाइम आपको पता है कलर्ड कैमरे नहीं थे। Anurag Tyagi fan club, good afternoon. Ghulam Shubani. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फोटो बहुत क्लियर नहीं है, लेकिन फोटो है। और उस टाइम 1609 में फोटो खींचना बहुत बड़ी बात थी बच्चों, आप सोचिए। आजकल भी मतलब आजकल तो बहुत फैसिलिटी है रेडियो telescope से। टाइप्स ऑफ telescope, telescope कितने तरह की होती है? रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप्स, एक होती है reflecting telescopes, they use mirrors, they use mirrors plus lenses, lens भी यूज करती है, मिरर भी यूज करती है। रिफ्लेक्टिंग telescope क्या होती है? They use lenses, they use lenses, ये लेंस यूज करती हैं केवल, ये बात ध्यान रख लीजिएगा। और रिफ्लेक्टिंग telescope में मिरर भी हो सकता है, और इसका एक बहुत बड़ा एग्जांपल है कासेग्रेन telescope, नोट कर लो, कासेग्रेन, कासेग्रेन telescope, इसका एक बहुत बड़ा वो है एग्जाम्पल, कासेग्रेन telescope. अगर एग्जाम में सवाल आता है what is the reflection, what is the use of reflecting telescope, तो आप बता देंगे कि इसका एक बहुत बड़ा यूज है कासेग्रेन telescope. और दुनिया की सबसे बड़ी कासेग्रेन telescope कहाँ पर है? दुनिया की सबसे बड़ी कासेग्रेन telescope कहाँ पर है बच्चों? न्यूयॉर्क में है। और हमारे देश की कहाँ है वो हम थोड़ी देर बाद पढ़ेंगे। The telescope is use to provide angular magnification of distance objects, ये बहुत बड़ी बात है, इसको नोट कर लीजिए। It has an objective and an eyepiece. Object, जो telescope होती है इनमें दो बातें होती हैं मेन मेन, एक ऑब्जेक्टिव होता है और एक आई पीस होता है। ऑब्जेक्टिव को लार्ज फोकल लेंथ का रखते हैं और मच लार्ज एपर्चर का रखते हैं। अब मेरा सवाल ये है, ये बच्चा देखिए एक telescope से देख रहा है, इस तरह की telescope आप मार्केट से ले सकते हो आजकल, अमेज़न पर है, ऑनलाइन मंगा सकते हो आप। और सुशांत सिंह राजपूत जो बॉलीवुड एक्टर थे, स्वर्गीय सुशांत सिंह राजपूत जी, उनके पास भी एक telescope थी बहुत advance, because he was fond of astronomy, he was fond of astronomy. तो आपने सुना होगा सुशांत सिंह राजपूत के पास telescope थी, इसलिए ये जो डायग्राम देख रहे हो आप, इस डायग्राम को आपको बहुत ध्यान से बनाना है, मैं आपको प्रैक्टिस कराऊंगा इस डायग्राम की। इसको बोलते हैं ऑब्जेक्टिव, और कई बुक्स में डायग्राम गलत दे रखा है, रे डायग्राम Ray diagram for telescope. तो अगर आपने किसी प्राइवेट बुक से पढ़ा है डायग्राम तो वहाँ पर गलती क्या होती है, वो इमेज को यहाँ बना देते हैं पीछे। लेकिन आपको ध्यान रखना है, अगर ऑब्जेक्ट किसी दूर से आ रही है, इनफाइनाइट से, लाइट कहाँ से आ रही है, देखो इस डायग्राम को ध्यान से देखिए, light coming from infinite, light coming from infinite, infinite से लाइट आ रही है, ये लाइट आई, इस तरह लाइट आई पैरेलल, तो आपको तो पता ही है जो लाइट्स ऑप्टिकल सेंटर जाएगी सीधी जाएगी, और जहाँ पर ये मिलेंगी, जहाँ पर ये टकराएँगी आपस में, वो होगा इस लेंस की फोकल लेंथ। तो यानी कि ये जो डिस्टेंस आप देख रहे हो जहाँ तक ये मिल रही है, ये फोकल लेंथ होगी ऑब्जेक्टिव की, इसको हम बोलेंगे एफ ओ। जहाँ पर ये मिलेंगी टकराएँगी उसको क्या बोलेंगे, एफ ओ। और उसके बाद यहाँ से इस लेंस तक की डिस्टेंस को बोलते हैं एफ ई। एफ ई का मतलब होता है focal length of eyepiece. Observer वहाँ पर खड़ा होगा, ऑब्जर्वर को जब दिखेगा तो हमारी आंख की एक प्रॉपर्टी होती है कि हमारी आँखें हमेशा अपने सीधे में देखती हैं, तो ऑब्जर्वर को इमेज पीछे बनता हुआ दिखाई देगा यहाँ ऐसे। बस यही ध्यान रखना आपको कि डायग्राम, डायग्राम आपको पीछे बनाना है, ऐसे बनाना है आपको डायग्राम, यहाँ पर बनाना है, ठीक है। ये फाइनल इमेज बनेगा। कुछ बुक्स में डायग्राम को यहाँ बना रखा वो गलत है, आपको यही डायग्राम बनाना है जो आपको मैंने दिखाया है। This is the only pure diagram of telescope. बोलो क्लियर हुआ? तो बच्चों को समझ में आ गया? तो अब मैं आपसे एक पूछूँगा सवाल और आप मुझे आंसर देंगे। मैं देखता हूँ कितने बच्चे आंसर देते हैं। कुछ मैं सिंबल लिखूँगा, उन सिंबल के आपको आंसर देने हैं। मैं सिंबल लिखूँगा, आप उनके आंसर देना, ठीक है। सिंबल्स एंड आंसर्स। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए एफओ का मतलब क्या है? एफओ, एफओ का मतलब है focal length of objective. FO का मतलब क्या है? Focal length of objective. FA का मतलब क्या है? Focal length of, focal length of eyepiece, focal length of eyepiece. तो एफओ का मतलब focal length of objective, FA का मतलब focal length of eyepiece. Is it clear? तो यहाँ पर कुछ बातें हैं जो आपको समझनी है। फाइनल इमेज यहाँ पर बनेगा, इसको आप ध्यान से देख लीजिए। फाइनल इमेज बनेगा पीछे की तरफ, इसको आपको याद रखना फाइनल इमेज कहाँ बनना है। Magnifying power of a telescope, of a telescope, M बराबर होता है beta upon alpha. Beta is the angle made by the objective and alpha is the angle made by the eyepiece. तो बस आपको ध्यान रखना है जो मैग्निफिकेशन पावर होगी, Magnification power of a telescope वो कितनी होगी बच्चों? M is equal to F naught upon F E. इसको याद रखिए बस, F naught upon F E. F naught का मतलब आपको पता है फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव, और एफ ई का मतलब फोकल लेंथ ऑफ आईपीस। अब मेरे ख्याल से क्लियर हो गया सबको। चलो एक सवाल है, क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। How much intensity of the image is increased, ध्यान से देख लो। How much intensity of the image increased if the diameter of the objective of a telescope is doubled. अगर हम किसी telescope के ऑब्जेक्टिव लेंस के डायमीटर को डबल कर देंगे तो लाइट की इंटेंसिटी कितने गुना हो जाएगी? ये सवाल आपके एग्जाम में आ सकता है, ध्यान से पढ़ लीजिए। Very very important question, very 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 important question. कौन बच्चा बताएगा? 2 टाइम्स, 4 टाइम्स, 8 टाइम्स या 16 टाइम्स? This is the question. अगर किसी telescope के ऑब्जेक्टिव की डायमीटर को डबल कर देंगे, सारे बच्चे आंसर देने की कोशिश करिए, एग्जाम में जो सवाल आएँगे वही मैं लेके आता हूं आपके लिए। तो बताओ उसकी जो telescope है उसकी लाइट की इंटेंसिटी कितने गुना हो जाएगी? तो इसका आंसर आएगा बी, 4 टाइम्स। याद रखिएगा 4 टाइम्स हो जाएगी बच्चों इंटेंसिटी ऑफ द लाइट। तो ये क्लियर हो गया सवाल। एक सवाल ये देख लीजिए ध्यान से। How does the magnifying power of a telescope change on the increasing the diameter of its objective? क्या किसी telescope की मैग्निफिकेशन पावर उसके डायमीटर पर डिपेंड करती है ऑब्जेक्टिव के? नहीं करती, डबल हो जाएगी, हाफ हो जाएगी, बिकम जीरो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एक नंबर के सवाल आ सकते हैं, केस बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है, केस बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है। तो इस टाइप के सवाल आपको करके जाने। केस बेस्ड बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी करो। कितने बच्चे आंसर दे रहे हैं देख रहा हूं मैं। हेलो हेमंत, महेंद्र कुमार, रिया बाड़ीवाल, इंडिपेंडेंट, बिल्कुल सही, इंडिपेंडेंट होगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कितने बच्चे ऐसे हैं जो एग्जाम में सवाल के आने पर कर देंगे? अगर मान लो सवाल आपके एग्जाम में आता है तो आप में से कितने बच्चे हैं जो उसको कर देंगे, ये कमेंट करके बताना। आज मेरी प्लस क्लासेस के बाद 4:45 पीएम पर, तो जो प्लस पर बच्चे हैं वो 4:45 पीएम पर आ जाना प्लस क्लास में। प्लस वाले बच्चे हैं कोई यहाँ पर? प्रिया साजवान, गुलाम शुबानी, विजय मीणा, एकता सिंह, एग्जाम में आए तो कर दोगे? महानंद किशोर, श्रुति, क्षितिज बाकलीवाल, पल्लवी कुमारी क्या नहीं हुआ बेटा, कंफर्म बताओ। बच्चों एग्जाम में ऐसे सवाल आते हैं जो बच्चों को लगता है कि नहीं आएंगे, ठीक है ना। एग्जाम में ऐसे ही सवाल आते हैं जो बच्चों को लगता है नहीं आएंगे, तो हमें we should be ready for the examination point of view. एक सवाल है, why the objective of optical telescope is made of large diameter. ये सवाल बहुत ज्यादा आता है, हालांकि ये कोई ज्यादा मुश्किल सवाल नहीं है। ऑब्जेक्टिव ऑफ, uh, Optical telescope को बड़ा क्यों बनाते हैं? Optical telescope के ऑब्जेक्टिव लेंस के डायमीटर को बड़ा क्यों बनाते हैं? रीजन क्या है इसका? है कोई बच्चा जो आंसर दे? आंसर हालांकि बोर्ड पे लिखा हुआ है, आप पढ़ के भी आंसर दे सकते हो। Anybody? Very important. Aryan Gupta sir mobile में देख के क्यों पढ़ाते हो? ओहो हो हो, आपको कैसे पता चला मोबाइल में देख के पढ़ा रहा हूं मेरे बच्चे? बच्चा तो ऐसी बात नहीं लिख सकता कोई, या तो आप कोई टीचर हो या यूट्यूबर हो। मोबाइल में देखना क्या खुला हुआ है भाई, देखो। <laughs> मतलब इतनी ठंड में भी चलो अच्छा है, जलन से क्या होगा, गर्मी बढ़ेगी, ठंड, ठंड से निजात मिलेगी लोगों को। <laughs> बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, love you, love you. The main consideration with an astronomical telescope are, the main consideration with an, भाई ये सब रटे हुए हैं, दस साल हो गए एक चीज को पढ़ाते पढ़ाते, और ऐसे ही बात नहीं होती है ना कि मोबाइल में देख के क्यों पढ़ाते हो। <laughs> हंसी आई मुझे। The main consideration with an astronomical telescope are its light gathering power. Telescope वो अच्छी होती है बच्चों जिसकी लाइट गैदरिंग पावर ज्यादा हो। मतलब पप्पू के पास telescope है ये वाली, ध्यान से देख लो, ये देखो पप्पू की telescope है, इसका ऑब्जेक्टिव बड़ा है, ये पप्पू की telescope है, पप्पू की telescope, और इसका दोस्त है गप्पू। गप्पू की telescope मैं आपको पीले कलर से दिखाऊंगा, आपको बस ये बताना है कौन सी telescope बेटर है। ये देखो गप्पू की telescope, बताइए कौन सी telescope बेटर होगी। गप्पू का ये मानना है कि मेरी telescope छोटी सी है, मैं कहीं भी ले जा सकता हूँ, बैग में डाल के ले जा सकता हूँ, लेकिन इमेज साफ किसका आएगा, रिजोल्यूशन ज्यादा किसका होगा, गप्पू की telescope. और दोनों के ऑब्जेक्टिव ये हैं, इसका जो डायमीटर है वो एक मीटर है, ज्यादा लिख दिया मैंने फिर भी, इसका पचास सेंटीमीटर है। तो किसका telescope ज्यादा अच्छे फोटो देगा, जिसका telescope ज्यादा अच्छी इमेज बनाएगा, वो आपको आंसर करना।
हेलो फेरोमैग्नेटिक, अशप्रीत मैम का फेरोमैग्नेटिक, चिपक जाओगे किसी दिन कहीं पर। पल्लवी कुमारी, गप्पू, प्रिया साजवान, यशराज ओनकार, अच्छा करण ओनकार हो आप, ओके। गुलाम शुबानी, पप्पू, श्रुति तिवारी, रिया बाड़ीवाल, क्षितिज बाली, पप्पू की बता रहे हैं सब, गप्पू किसने बताई? पल्लवी आपका आंसर गलत हो गया बेटा, गप्पू की telescope अच्छी नहीं है। गप्पू की telescope एक मायने में अच्छी होगी कि उसको कहीं भी ले जा सकता है, उसको वो कैरी कर सकता है, बट गप्पू की telescope अच्छी नहीं है क्योंकि उसका जो, अ, ऑब्जेक्टिव लेंस का अपर्चर है वो छोटा है। The resolving power और the ability to observe two object distinctly. अगर कोई आपसे पूछता है व्हाट इज रिजोल्विंग पावर, तो दो पास पास की चीजों को अलग अलग देखने की जो पावर होती है उसको हम बोलते हैं रिजोल्विंग पावर। क्या बोलते हैं उसको? Resolving power. अभी मैं आपको रिजोल्विंग पावर का एग्जाम्पल बताता हूं। देखो, आपको रिजोल्विंग पावर समझने के लिए क्या समझना पड़ेगा। अगर मैं यहां पर दो पॉइंट बनाता हूं, सब बच्चे ध्यान से देखो, ये दो पॉइंट, क्या आपको ये दोनों पॉइंट अलग-अलग दिख रहे हैं? तो सारे बच्चे कहेंगे यस सर दिख रहे हैं, ये दोनों पॉइंट अलग-अलग। अब बताओ क्या आपको ये दोनों पॉइंट अलग-अलग दिख रहे हैं? तो शायद अब भी आप कहोगे यस सर दिख रहे हैं। क्या आपको ये पॉइंट अलग-अलग दिख रहे हैं? जबकि अलग-अलग हैं, लेकिन आप इनको देखोगे तो आपको लगेगा दोनों पॉइंट आपस में साथ जुड़े हुए हैं, दोनों पॉइंट आपस में साथ जुड़े हुए हैं। तो जब आप दो चीजों को अलग-अलग देख सकते हो वही आपकी आंखों की रिजोल्विंग पावर होती है। हालांकि अगर आप पास आके देखोगे तो ये दोनों पॉइंट अलग-अलग हैं, बट आपको देखने में लग रहा होगा मोबाइल फोन पर, इवन अगर आप अपनी क्वालिटी बढ़ा लोगे। और हाँ एक बात और सुनो, जब आप मोबाइल की क्वालिटी बढ़ाते हो वीडियो की, तो वहां लिखा होता है रिजोल्यूशन। तो अगर आप एच डी, फिर सुपर एच डी, फिर U H D, four K, five K, six K, eight K, ten K तो नहीं आया अभी, एट के तक के कैमरे आ चुके हैं। और हमारी आंखें कितना के है भगवान जाने, हमारी आंखें सबसे ज़्यादा प्योर देखती हैं चीज़ों को, बट अभी जो मोबाइल फ़ोन है वो फाइव के, फोर के तक है मोबाइल फ़ोन तो। और गोप्रो कैमरा आता है एक, हीरो गोप्रो व्लॉगिंग कैमरा है, वो सिक्स के तक आ चुका है, फाइव के तक आ चुका है, पता होगा आपको। लेकिन जितना ज़्यादा के बढ़ाओगे उतना ही फ्रेम छोटा होता जाएगा, मतलब छोटा कर देगा, वाइड एंगल फोटो नहीं आएगा, दूर तक का फोटो नहीं बना पाओगे आप। और जो अगर आप चाहते हो कि आपका फोटो ज़्यादा क्रिस्पी हो, ज़्यादा उसका रिजोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो, तो आपको फोटो का फ्रेम छोटा करना पड़ेगा। तो जो कैमरे होते हैं वो क्या करते हैं, अपना के बढ़ाने के लिए, अपना रिजोल्यूशन बढ़ाने के लिए फ्रेम को कट कर देते हैं, इसको क्रॉपिंग बोलते हैं ऑप्टिक्स में। और अगर आप वाइड एंगल कैमरा यूज करोगे, आपने देखा होगा जो व्लॉगर होते हैं वो बड़े बड़े दूर, उनकी जो बिल्डिंग दिखती है बहुत घूम के दिखती है ऐसी, और जो सीन दिखता है वीडियो ऐसे दिखा, ऐसे दिखता है, तो उसको बोलते हैं फिश आई कैमरे, मतलब वो दूर तक देख सकते हैं पर उनका रिजोल्यूशन उतना अच्छा नहीं होता। क्लियर?
क्लियर बच्चों? रिया बाड़ीवाल। अब चलते हैं आगे। क्वेश्चन, ये कौन लिख रहा है? A teacher of chemistry has roast you. भाई देखो, जिसने रोस्ट किया वो उसको हटा चुका है, पहली बात। दूसरी बात, जो किसी को रोस्ट करता है ना, वो खुद पहले रोस्ट होता है अपने अंदर, पहले उसके दिमाग में रोस्ट होता है खुद का ही, जलता रहता है, जलता रहता है वो, और जलने के बाद फिर वो रोस्ट करता है। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है ना, ये अच्छी बात है। क्वेश्चन, मेरी क्लास में इतने नमूने क्यों होते हैं? Two lenses of focal length 5 centimeter and 50 centimeter are to be used for making a telescope. Which lens will you use for the objective? मेरे पास दो लेंस है, एक 5 सेंटीमीटर का है और एक है 50 सेंटीमीटर का। तो बताओ मैं कौन सा लेंस यूज करूं? एक तो लेंस ये है 5 सेंटीमीटर और एक है 50 centimetre. Which lens to be used? बताओ बच्चों। Riya Badiwal D, Priya Sajwan, Pallavi rip for the chemistry teacher, Vijay Meena, Kshitij Bakiwal, Pallavi Kumari, और कोई आंसर देना चाहता है? बच्चों आपकी रोस्टिंग तभी होती है जब आप कुछ कर रहे होते हैं, जब आप फेमस हो रहे हो, जब आप कुछ सही डायरेक्शन में जा रहे हो, तो लोग चिढ़ने लगते हैं फिर, और ये एक सिंबल होता है कि आप सही काम कर रहे हो। तो मुझे इससे कोई ज़्यादा खास फर्क नहीं पड़ता। वो अपना ही नुकसान करते हैं, उनकी, उनकी आत्मा दूषित हो जाती है उससे, उनके अंदर खुद से ही गलानी भर जाती है कि हमने गलत काम किया है। जब हम गलत काम करते हैं तो हमें खुद ही लगता है कि हम कुछ गलत कर रहे हैं, हमारे अंदर एक आत्मा नाम की चीज़ भी होती है। तो मुझे तो उन लोगों पर दया आती है जिस तरह के, मतलब सोचो मेरे पास तो अपने मम्मी से बात करने का टाइम नहीं होता कई बार, पाँच पाँच छः छः दिन हो जाते हैं मम्मी को फ़ोन करे गाँव में, और लोगों के पास इतना टाइम होता है कि वो दूसरों की नकल मजाक उड़ाने के लिए वीडियो बनाते हैं। Until unless you are not a professional roaster, वो तो अलग बात है, पर अगर कोई टीचर रोस्ट कर रहा है मतलब वो कितना खाली है, सोचिए आप। फाउंडर ऑफ एटीसी आर्मी, अब आयो Karan Onkar. Video from 6 month ago, congratulation sir, आपको आज unacademy ज्वाइन किए, मेरे को आज बहुत खुशी है सर, unacademy पर बहुत माइलस्टोन कंप्लीट किए, इसी करते रहे अगले 6 मंथ में भी। Thank you Karan Onkar, thank you very much आपके इस प्यार के लिए। इवन आपने ही सबसे पहले मुझे बताया था कि आज 6 महीने हो गए। तेजस्वी सर वो तो आपके स्टूडेंट के कमेंट से डर गए। अच्छा <laughs> Thank you Tejasvi, founder of ATC army. Unacademy के मास्टर टीचर की कैटेगरी में आ जाएं, यही मेरी भगवान से मांगता हूँ। Love you, thank you, thank you, thank you Karan Onkar. Sir झुकाकर आपका प्यार स्वीकार करता हूँ। आप लोग चाहोगे तो मास्टर कैटेगरी में भी आ जाऊंगा, ये तो सब आपके हाथ में है। आप ही लोग हमें मास्टर बनाते हो, आप ही लोग नहीं बनाते हो। Hansraj Neol, Anurag Tyagi fan club, thank you, thank you, thank you, thank you. Vijay Meena, two lenses of focal length 5 centimetre, तो इसका आंसर आएगा 50 सेंटीमीटर। जितना बड़ा लेंस उतना ही अच्छा ऑब्जेक्टिव लेंस होगा। ऑब्जेक्टिव बनाने के लिए बड़ा लेंस लेना पड़ेगा। बड़ा लेंस, बड़ा लेंस ऑब्जेक्टिव के लिए, ऑब्जेक्टिव के लिए अच्छा रहता है क्योंकि ज्यादा लाइट लेता है वो, अच्छा रहता है। जितना बड़ा लेंस होगा उतनी ज्यादा लाइट, अगर इसके ऊपर लाइट पड़ेगी, देखो अगर इन दोनों के ऊपर लाइट पड़ती है तो कौन सा लेंस ज्यादा लाइट को अपने ऊपर ले लेगा, किस लेंस से ज्यादा लाइट। देखो लाइट, लाइट रे आ रही है। अब आप मुझे बताना, मैंने लाइट रे छोड़ी है, किस लेंस के अंदर से ज्यादा लाइट रे पास हो रही है, आप बताइए। इस लेंस के अंदर से कितनी लाइट रे पास हुई, देखो ध्यान से देखो, इस लेंस के अंदर से 1 2 3 4 5 6, और इस लेंस के अंदर से 1 2 3 4 5 6 7 8। तो जितना बड़ा लेंस होगा उतनी ज्यादा लाइट उसके अंदर एंटर करेगी, उतना ही अच्छा इमेज बनेगा। Is it clear to everybody? Pallavi बिल्कुल आप सही कह रही हैं, बट बेटा अगर सिलेबस ज़्यादा रिड्यूस कर दिया तो फिर उसमें दिक्कत आएगी आपको नीट और जेई में। The largest lens objective in use has a diameter of 40 inch. देखिए 40 इंच 1 मीटर के आसपास होता है। अगर कोई आपसे पूछता है कि दुनिया की सबसे बड़ी telescope का ऑब्जेक्टिव कितना बड़ा है तो आप बता देना 1.02 मीटर, 40 इंच, इंच को हम ऐसे लिखते हैं, और ये ऑलमोस्ट इक्वल है 1.02 मीटर। और ये कहाँ पर है, इसका नाम ये कहाँ पर है बच्चों, Yerkes observatory in Wisconsin Wisconsin USA. ये है वो telescope, देखिए साइंटिस्ट देख रहे हैं इससे, और ये इससे स्पेस के अंदर झांकते रहते हैं, क्या पता कब कोई मिल जाए, कोई एलियन मिल जाए, कोई नई चीज़ मिल जाए। और आपने देखा होगा नए नए प्लेनेट डिस्कवर होते रहते हैं। तो नए नए प्लेनेट डिस्कवर कैसे होते हैं, इन्हीं ऑब्जर्वेटरी के थ्रू होते हैं। और अब तो साइंटिस्ट धरती से हटकर स्पेस में telescope लगा चुके हैं। एक थी Hubble space telescope, Hubble space telescope अब नहीं है स्पेस में, वो गिर चुकी है, मतलब उसका टाइम खत्म हो गया है। लेकिन और नहीं, अब तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन काम कर रहा है, वहाँ पर बहुत सारी telescope लगी हैं। स्पेस में telescope लगाने से क्या फ़ायदा होता है कि धरती के ऊपर जो पोल्यूशन है, गैसेज हैं, डस्ट है, उससे फ़ायदा मिल जाता है। स्पेस में telescope लगाने से ज़्यादा क्लियर इमेज मिलती है, ज़्यादा रेजोल्यूशन की इमेज मिलती है। तो लेकिन बहुत खर्चीला काम है, आसान काम नहीं है।
अच्छा, करण ओनकार ने आज जेई का पेपर सोल्व किया था, very good. Engineer student CSC Anurag sir OP, thank you. Ghulam Shubani, Karan Onkar. क्या आप मानते हो बच्चों एलियन होते हैं? कितने बच्चे मानते हैं कि एलियन होते हैं? कितने बच्चे मानते हैं आप में से कि एलियन एग्जिस्ट करते हैं? मैं तो मानता हूं कि एलियन होते हैं। इसकी लिमिटेशंस क्या होती हैं? Big lenses tend to be very heavy and therefore difficult to make and support by their edges. बड़े लेंस को ट्रांसपोर्ट करना, उनको फिट करना, उनको एक फ्रेम में लाना बहुत मुश्किल काम होता है। It is difficult and expensive to make such large size lenses which form images that are free from any kind of chromatic aberrations and distortions. मैं आपको एक बात बताऊंगा जिस बात से आप हिल जाओगे। थोड़ा सा स्पेस छोड़ा करो हर फ्रेम में, लेफ्ट साइड में आप लिख सकते हो सिर्फ। बच्चों एक बात ध्यान रखिएगा, जितना बड़ा लेंस होगा, जितना बड़ा लेंस होगा उतना ही क्रोमेटिक एब्रेशन ज्यादा होगा। क्रोमेटिक एब्रेशन क्या होता है? इमेज के चारों तरफ कलरफुल लाइन का दिखना होता है, क्रोमेटिक एब्रेशन ज्यादा होगा। आपने अपने पापा की या मम्मी की शादी की एल्बम देखी होगी, उसमें कभी-कभी किसी फोटो के चारों तरफ, हालांकि फोटोग्राफर उस फोटो को हटा देते हैं पहले ही तो आपको दिखेगा नहीं, आप किसी फोटोग्राफर के पास जाना, और आजकल तो डिजिटल फोटोग्राफी है, फोटो के चारों तरफ कलरफुल लाइन का दिखना, आपके फेस के चारों तरफ कलरफुल लाइन दिख जाना, इसको बोलते हैं क्रोमेटिक एब्रेशन, मतलब किनारों पर कलर का सही ना आना। लेंस का किनारा सबसे मुश्किल काम होता है, लेंस के किनारे को सही बनाना। जब भी इमेज में गड़बड़ होगी वो किनारे पर होती है, इमेज की गड़बड़ हमेशा कहाँ होती है? किनारे पर होती है। तो जितना बड़ा लेंस होता है उतना ही उसका किनारा डिस्टोर्टेड हो सकता है। इसलिए आपने देखा होगा मोबाइल फ़ोन में, आपने कभी सोचा होगा कि मोबाइल फ़ोन वाले बड़े-बड़े लेंस क्यों लगा देते हैं? मोबाइल फ़ोन में बहुत छोटे-छोटे कैमरे के लेंस होते हैं। देखो ये मेरा मोबाइल फ़ोन है, इसमें एक लेंस बड़ा नहीं लगाया, तीन लेंस लगे हुए हैं इसमें, वन टू थ्री, देख रहे हो आप, ध्यान से देखो, वन टू थ्री, तीन लेंस लगे हुए हैं, वन टू थ्री। लेकिन आपने कभी सोचा कि एक बड़ा लेंस लगा दो, इतना बड़ा छेद तो कर रखा है बॉडी में, इतना बड़ा छेद तो बॉडी में है, तो एक बड़ा लेंस लगा देते, तीन छोटे-छोटे लेंस लगाए। एक तो इनका काम अलग-अलग है, कोई नज़दीक के फोटो खींचने के लिए, कोई दूर के लिए है, कोई वाइड एंगल के लिए है। दूसरा, अगर बड़ा लेंस लगाएंगे तो उससे क्या होगा, उसके किनारे में क्रोमेटिक एब्रेशन आ जाएगा, मतलब कलरफुल दिखेगा, अलग-अलग से कलर दिखेंगे। तो हमेशा एक जो है, एक लेंस के बजाय तीन चार लेंस अच्छे होते हैं। और जब ये तीनों लेंस एक साथ काम करते हैं तो फॉर्मूला काम करता है फिर ये वाला कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज बताया था मैंने आपको, ये देखो लेकिन आप लोगों को स्पून फीडिंग पसंद आती है, आप लोग असली फिजिक्स पढ़ना नहीं चाहते हो। F one, F two, F three, तो वन अपॉन एफ क्या होगा? One upon F one, one upon F two, one upon F three, dash dash dash, ये आएगा। और पावर भी जुड़ जाएगी, अगर बहुत सारे लेंस जोड़ दिए पावर हो जाएगी P one plus P two plus P three dash dash dash. तो आज आपको पता चल गया होगा कि कंपनियाँ लेंस को एक साथ एक लेंस बड़ा नहीं लगाती, बल्कि कई सारे छोटे-छोटे लेंस लगाती है। और एक कंपनी है जो बड़े-बड़े लेंस यूज़ करती है मोबाइल फ़ोन में, पर वो टेक्नोलॉजी सबके पास नहीं है। वो कंपनी चाइनीज़ है, उसको गूगल ने बैन भी किया हुआ है। मैं आपको नाम नहीं बोल सकता किसी कंपनी का यहाँ पर। उस कंपनी को गूगल प्ले स्टोर यूज़ करने से मना किया हुआ है गूगल ने, उसलिए उसके फ़ोन बिकते नहीं है, बैन कर दिया उस कंपनी को। बहुत बड़ी कंपनी है, सबसे अच्छे कैमरा फ़ोन वही कंपनी बनाती है। और एप्पल के जो फ़ोन है, एप्पल के फ़ोन में ज़्यादा अच्छी पिक्चर क्वालिटी होती है क्योंकि लेंस बहुत अच्छे होते हैं, उसके बाद उसकी मशीनरी इतनी अच्छी होती है। Anurag Tyagi fan club, photo of less megapixel in DSLR give more accurate photo than phone more. Yes, क्योंकि जो आप सही कह रहे हो बिल्कुल, जो कैमरे होते हैं उनका जो अपर्चर होता है लेंस का बहुत ज़्यादा होता है, तो इसलिए क्लैरिटी ज़्यादा रहती है। और यही रीज़न है कि धूप में जब आप फोटो खींचते हो, बेकार मोबाइल से भी, एक सस्ता मोबाइल भी जो इसका कैमरा उतना अच्छा नहीं है, धूप में फ़ोटो खींचने से उसका फ़ोटो भी क्या आता है, साफ। इंजीनियर स्टूडेंट सर आपके ब्लेस से हम आईआईटी आ गए, थैंक यू, वेलकम. आईआईटी में सिलेक्शन हो गया आपका। ओके बच्चों, why modern telescope use a concave mirror rather than a lens for the objective? क्योंकि, अ, आजकल जो telescope है उनको बोलते हैं हम रिफ्लेक्टिंग telescope. आजकल लेंस के बजाय मिरर यूज करने लगे हैं, क्योंकि मिरर यूज करने से क्रोमेटिक एबरेशन कम हो जाता है बहुत ज़्यादा। Mechanical support is much lesser for a problem for a mirror weights much less than lens of equivalent optical quality. Lens के बजाय मिरर का वेट बहुत कम होता है। मिरर के पीछे पॉलिश होती है, उसके पीछे आप कुछ लगा सकते हो पकड़ने के लिए। लेंस को आप पकड़ोगे कैसे? इधर भी रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, इधर भी है, बस ऊपर से मिलता है पकड़ने के लिए, वहां पर पकड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। Mirror can be supported over its entire back surface, not just over its rim like lens. Mirror को हम पूरे बैक के पीछे सपोर्ट दे सकते हैं, लेंस को सिर्फ किनारों से सपोर्ट दे सकते हैं। एक क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ लीजिए और आंसर दीजिए। ध्यान से क्वेश्चन पढ़ के आंसर देने की कोशिश करो। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लीजिए सारे बच्चे। हेलो मोहम्मद तंजील, विजय मीणा, अलका सिंह सर आपकी कुछ कॉन्सेप्ट की वजह से मेरी नीट में सिलेक्शन हुआ था, अब मेडिकल कॉलेज में मजा आ रहा है। Thank you Alka Singh. Gulam Shubani C. Which of the following is used to increase the range of a telescope? Increase the focal length, decrease the focal length, increase the diameter of the objective, decrease the diameter of the objective. तो इसका आंसर आएगा सी। किस किस बच्चे का ठीक हुआ है? Isha, Ekta Singh engineering student, Riya Badiwal, Karan Onkar, Riya Badiwal, Pallavi Kumari, C answer आएगा। But in a reflecting telescope the objective mirror focuses light inside the telescope tube. अब मैं आपको दिखाता हूं जो हमारी रिफ्लेक्टिंग telescope होती है वो किस तरह की होती है। देखिए ये तो मैंने आपको रियल डायग्राम दिखाया है रिफ्लेक्टिंग telescope का। इसका नाम है पालोमर telescope, कैलिफोर्निया में दुनिया की सबसे बड़ी रिफ्लेक्टिंग telescope है। इसको कासेग्रेन telescope भी कहते हैं। जिनमें मिरर लगा होता है उनको कासेग्रेन telescope कहते हैं। ध्यान सुन लीजिए, ऐसी telescope जिनमें मिरर लगा होता है उनको हम क्या बोलते हैं? कासेग्रेन telescope. और इनमें मिरर लगा होता है। और इसका डायग्राम आप जरूर प्रैक्टिस कर लेना। असली फोटो ये है, ये रे डायग्राम दिखाया है। आई पीस में एक लेंस लगा होता है, यहाँ पर एक मिरर लगा होता है, यहाँ पर एक ऑब्जेक्टिव मिरर लगा होता है। पहले लाइट सीधी आएगी ऑब्जेक्ट से, सीधी लाइट आएगी इस तरह से, फिर यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो जाएगी, फिर आपकी आंख में चली जाएगी। ऐसे ही ये लाइट आएगी, यहाँ से रिफ्लेक्ट होगी, फिर आपकी आंख में चली जाएगी। तो इस तरह से आपको एक शार्प और क्रिस्पी और ज़्यादा रिजोल्यूशन का इमेज दिखेगा और इसमें क्रोमेटिक एबरेशन ना के बराबर होगा। क्रोमेटिक एबरेशन बहुत कम होता है इस तरह की टेलीस्कोप्स में। एक क्वेश्चन है यहाँ पर, ध्यान से देख लीजिए। A fly sitting of the on the objective of a telescope, what will be its effect on its final image of the distance object? एक telescope के ऑब्जेक्टिव लेंस पर एक मक्खी बैठी हुई है, फाइनल इमेज पर क्या फर्क पड़ेगा? मक्खी बैठ गई, रिड्यूस हो जाएगी, इंक्रीज, रिमेन कांस्टेंट, इंडेफिनिट। क्या मक्खी के बैठने से फाइनल इमेज पर फर्क पड़ेगा क्या? अभेदा स्टडीज, रेसनिक हैलिडे और इरिडो का कोई फायदा नहीं है बोर्ड के लिए। आयुष बी, बताओ बच्चों मक्खी बैठ जाएगी तो क्या फर्क पड़ेगा? करण ओनकार ए, विजय मीणा, ये चैप्टर ऐसा ही है बेटा, तीन बार पढ़ने के बाद भी आपको अच्छा नहीं लग रहा है इस चैप्टर का। ये चैप्टर है ही ऐसा, आपकी गलती नहीं है इसमें, ठीक है, ये चैप्टर ऐसा ही है। तो इसका आंसर आएगा रिड्यूस। क्या होगा इसका आंसर? रिड्यूस हो जाएगा। मक्खी के बैठने से लाइट की इंटेंसिटी क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी बच्चों। एक क्वेश्चन और भी है, the largest telescope in India is located at the Indian Institute of Technology, IIT Hyderabad, Kavalur Tamil Nadu, Devasthali optical telescope या इसरो बेंगलुरु। तो अगर आप एनसीईआरटी पढ़ोगे तो एनसीईआरटी में इसका आंसर दे रखा है तमिलनाडु वाला, ये वाला कावालूर तमिलनाडु। लेकिन आजकल जो लेटेस्ट आंसर है वो ये है, पहले ये थी, अब ये हो गया है। तो अगर आप लेटेस्ट करते हो और ऑप्शन में दोनों आते हैं तो आप इसको आंसर करोगे, लेकिन अगर ऑप्शन में ये आता है ये नहीं आता तो आप तमिलनाडु कावालूर को करोगे। कावालूर में पहले थी, आजकल तमिलनाडु में सबसे बड़ी telescope है। तो आंसर बी और सी दोनों ठीक है, बट ज़्यादा सही आंसर सी है। इसरो के पास भी नहीं, नहीं, क्योंकि इसके लिए बच्चों याद रखिएगा, इसके लिए हमें पहाड़ चाहिए, कहीं हाइट पे चाहिए। इसरो, इसरो का जो ऑफिस है वो बैंगलोर में है, वहाँ पर इस तरह की सुविधा नहीं थी। और बैंगलोर में पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, शहरी इलाका है, जहाँ telescope लगाई जाती है वहाँ पर देखा जाता है कि पोल्यूशन बहुत कम हो, गैस ना हो, डस्ट ना हो, जंगली एरिया हो, पहाड़ हो, ताकि telescope की पावर बढ़ जाए। तो देवस्थल Optical Telescope नैनीताल में है and I am planning to visit this place, और मैं इसका व्लॉग बनाऊंगा और आप देखना। नैनीताल, नैनीताल में पहाड़ के ऊपर बन रही है, इसका नाम है D O T, Devasthal Optical Telescope, D O T। इसको इसरो ही बना रहा है, चिंता मत करिए, बना इसरो ही रहा है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसरो की नहीं है, इसरो ही बना रहा है इसको। पोल वॉर कब होगा? Very soon. आज 4:45 पीएम पर प्लस क्लास में आ जाना। प्लस के जो स्टूडेंट हैं या प्लस कोर्स ले लो आप ATC10 कोड के साथ। मैं बार बार कह रहा हूं, एग्जाम नज़दीक है, एटलीस्ट 6 महीने का प्लस कोर्स ले लीजिए तो आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है। ये है वो telescope नैनीताल में जिसको मैं देखने जाने वाला हूं, the Devasthal Optical Telescope DOT। The 3.6 metre telescope is now Asia's biggest, surpassing the 2.3 diameter telescope at Kavalur. Kavalur की जो थी वो 2.3 की थी, ये 3.6 है। Tamil Nadu which had been India's biggest since 1986। 1986 के बाद तमिलनाडु में कावालूर की जगह है, वहां पर सबसे बड़ी telescope थी, लेकिन अब देवस्थली telescope जो है नैनीताल, ये नैनीताल में है। अब ये दुनिया, एशिया की सबसे बड़ी telescope है, दुनिया में तो यूएसए में है। फ्यूचर में हम दुनिया की भी सबसे अच्छी telescope बना लेंगे जब आप लोग बड़े होकर साइंटिस्ट बनोगे। ओके गौरव कुमार, स्टाइलिश राजपूत, जो बच्चे भी मेरा कोड यूज कर रहे हैं उनको तो मैं दे ही रहा हूँ नोट्स। ATC10 कोड यूज करिए। स्टाइलिश राजपूत, आम के आम गुठलियों के दाम, तेजस्वी, तो क्लियर हुआ? मैं कहाँ जा रहा हूँ बताओ, मैं घूमने कहाँ जा रहा हूँ बच्चों, कौन बच्चा बताएगा? कहाँ जाऊंगा मैं घूमने और मैं क्या देखने जा रहा हूं? और सभी बच्चे लाइक भी कर दें।
आयुष नैनीताल, गौरव कुमार, प्रिया साजवान नैनीताल, बिल्कुल थैंक यू प्रिया। ये है वो telescope, ध्यान से देखिए, आप नजदीक जाओगे तो ऐसी दिखेगी आपको। ये ऊपर कवर बनाया है ताकि बारिश से बचा सकें इसको, और इसको बंद भी कर सकते हैं हम, कोई अटैक हो जाए, मिसाइल अटैक या कोई तूफान आ जाए तो इसको बंद भी कर सकते हैं। The Devisthali Optical Telescope or the DOT is the largest optical telescope that is situated in India, built by Aryabhatta Research Institute of Observational Sciences and is located at a site in Nainital, Uttarakhand. So very soon I will go to visit this. Tejasvi, Riya Badiwal, Gaurav Kumar, Gulam Shubani. Unacademy free special class feature क्या क्या हैं? मैं आजकल फ्री स्पेशल क्लास ले रहा हूँ। Live real time interaction, poll, ask doubt using the questions, poll leader board. आज मेरी स्पेशल क्लास है ना, इलेवेंथ ट्वेल्थ, कितने बजे? साढ़े सात बजे आज मैं आपको तीन चैप्टर के इलेवेंथ क्लास के और ट्वेल्थ वाले बच्चे भी आ जाना, आधे घंटे का लाइव है मेरा साढ़े सात बजे। Today at seven thirty P M to eight P M, ये ध्यान दो, साढ़े सात बजे से आठ बजे तक का मेरा लाइव सेशन होगा स्पेशल क्लास पर। और मैं क्या करूंगा, bulk properties of matter chapter number eleventh के नाइन, टेंथ, इलेवेंथ इनके नोट्स दूंगा। गौरव कुमार आ जाओ नोट्स लेने फ्री। और ये होंगे चीट शीट। और ट्वेल्थ के बच्चे भी आया करो, क्योंकि आपको जेई और नीट देना है तो आप आया करो, क्योंकि मुझे पता है आपकी बेसिक्स सही नहीं है, आपके बेसिक्स में भी दिक्कत है। तो सारे बच्चे आधे घंटे का स्पेशल क्लास होगी बस, साढ़े सात से आठ, आधे घंटे में सोचिए मैं आपको किस तरह बताऊंगा, तीन चैप्टर की चीट शीट देने वाला हूं मैं, हाथ से लिखे हुए नोट्स, और समझाऊंगा भी। ओके करण ओंकार, चीट शीट में क्या है? चीट शीट का मतलब होता है short memory maps. Plus course Roshni batch में सब बच्चे आ जाइए। अगर आपने प्लस सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है, ये कोर्स मेरा शुरू हो चुका है। इसमें मैं theory, numerical, hand written notes, practical worksheet, doubt solving, ATC ten code लगाकर अभी भी आप ले लीजिए जिन बच्चों ने प्लस नहीं लिया है, बिकॉज इस बार सब्जेक्टिव पेपर है, ऑफलाइन पेपर होंगे, तो you need more practice. Unacademy Prodigy का शेड्यूल क्या है, ये आप शेड्यूल देख सकते हो और यहां से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। संडे को होगा तेईस जनवरी को एटीसी टेन कोड के साथ। ऑफलाइन पेपर है, मजाक मत समझिए, है ना। ऑफलाइन पेपर के लिए प्लस सब्सक्रिप्शन ले लो। मेरे बैच लगातार आते रहेंगे। रोशनी बैच आएगा, फिर एटम बैच आएगा, फिर न्यूक्लियाई बैच आएगा, फिर सेमीकंडक्टर बैच आएगा, सिलिकॉन बैच। तो सारे बैच बना दिए मैंने। Exciting rewards in every test, ace the test on 29 जनवरी और 13 फरवरी। दो टेस्ट होंगे 29 जनवरी को, 13 फरवरी को। Apple iPhone, MacBook Air, Apple iPad, Amazon Echo Dot, Amazon vouchers मिलने वाले और एटीसी टेन कोड वालों को तो जरूर सफलता मिलेगी।
एटीसी टेन कोड के साथ आपकी फीस बहुत कम हो जाती है। जैसे कि अगर आप छह महीने का सब्सक्रिप्शन देखोगे सत्रह हजार रुपए का है प्लस का, लेकिन एटीसी टेन कोड डालने के बाद ये सब्सक्रिप्शन रह जाता है केवल पंद्रह हजार तीन सौ रुपए का। विजय मीणा, बैचेज ही batches, Tejasvi, stylish Rajput, thank you. Iconic batch की फीस एक साल की पंद्रह हजार रुपए, लेकिन अगर आप इस कोड को यूज करोगे तो तेरह हजार पांच सौ रुपए। छह महीने की दस हजार रुपए, इस कोड के बाद छह महीने की फीस केवल नौ हजार रुपए रह जाएगी। तो फायदे ही फायदे हैं। Expedition batch for term two exams देख सकते हैं आप ध्यान से, ये एक्सपीडिशन बैच कंटिन्यू है, इलेवेंथ का प्लस कोर्स भी चल रहा है। Tamsa ma'am, Anurag sir, Rahul Dudi sir, Savita ma'am आजकल नहीं पढ़ा रही हैं, हम तीन teacher Tamsa ma'am, Anurag Tyagi sir और राहुल डूडी सर मिलकर पढ़ा रहे हैं। तो ये बैच तेरह दिसंबर से स्टार्ट हुआ था, अब मैंने थर्मोडायनेमिक्स के लिए बैच लॉन्च कर दिया है, तो इलेवेंथ के बच्चे एटीसी टेन कोड के साथ इस बैच को ले सकते हैं। आज ये बैच है हमारा, आज भी है छः बजे, छः बजे क्लास है मेरी एक्सपीडिशन बैच की। फोर फोर्टी फाइव पी एम पर ट्वेल्थ का प्लस है और छः बजे इलेवेंथ का plus course. CBSE students for class six to twelfth plus subscription लेते हैं अगर बारह महीने का या उससे ज़्यादा का तो छः महीने का, तीन महीने का एक्स्ट्रा मिलता है। और अगर आइकनिक के बच्चे लेते हैं, आइकनिक सब्सक्रिप्शन लेते हो आप बारह महीने का तो छः महीने का आपको मिलता है केवल एटीसी टेन कोड के साथ। इसके अलावा स्पार्क बैच चल रहा है जिसमें शालिनी कुमारी, अमीर बासित, अल्फा, आभा चौधरी, अनीता आचार्य, दीपक भारद्वाज सर पढ़ा रहे हैं। तो ये बैच भी आप ले सकते हो, ये बैच भी ले सकते हो। इसमें मैं पढ़ाता हूँ, इसमें अमीर सर पढ़ाते हैं, मतलब सारे एजुकेटर हमारे बेस्ट हैं। कोई सा बैच ले लीजिए, बस कोड यूज करिएगा ए टी सी टेन। आप कोई भी कोड यूज करोगे, मतलब कोई भी बैच लोगे आप कोई सा बैच देख सकते हो ए टी सी टेन कोड लगाकर। फीचर क्या है Unacademy स्पेशल क्लास की, लाइव पढ़ सकते हो, क्वेश्चन पूछ सकते हो, पोल आते हैं, लीडर बोर्ड मिलता है, और क्या चाहिए लाइफ में। So thank you very much, let's crack it. और गौरव कुमार क्या कह रहे हैं सर, क्लास इलेवेंथ हार्ड है या क्लास ट्वेल्थ, आपके ओपिनियन से टेल मी। मेरे हिसाब से इलेवेंथ हार्ड है। स्टाइलिश राजपूत, तेजस्वी, वीडियो पीछे करके डिलीट करो मतलब। पल्लवी कुमारी, बाय बच्चों। क्षितिज बाकीवाल, बाय बाय। मिलते हैं फोर फोर्टी फाइव पी एम पर, Roshni batch plus class. Result बेटा जल्दी आ सकता है, चौबीस तारीख को उम्मीद है रिजल्ट आने की, तो जैसे रिजल्ट आएगा मैं बताऊंगा आपको। Hello Karan Onkar, thank you. Kushagra Patel, देखो कोई भी चीज़ हार्ड या इजी नहीं होती बच्चों, ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप कितना हार्ड मान रहे हो उसको। Nothing is hard, nothing is easy, ठीक है, बाय बाय।